साथियों, PhadO OnlinE पर आपका स्वागत है। सरकारी नौकरियों की तैयारी के लिए एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म चलिए शुरू करते हैं।
प्रिय विद्यार्थियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से PhadO OnlinE के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर, जहां पर आज हम राजस्थान में 1857 की क्रांति की छावनी और विद्रोह जो हुआ था उस विषय पर हम गहनता से अध्ययन कर चुके हैं, जिसको आप प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं। और उसी विषय पर हम कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न ओत्री जो कि परीक्षाओं में आते हैं उन पर हम प्रश्न हल कर कर देखने वाले हैं। तो जो साथी नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। राजस्थान में 1857 की क्रांति, छावनियों और विद्रोह। तो पहला प्रश्न है, राजस्थान में 1857 की क्रांति की शुरुआत हुई थी, कहाँ से शुरुआत हुई थी? ये 28 मई 1857 नसीराबाद छावनी से शुरुआत हुई थी। अगला प्रश्न है, बिथोड़ा के युद्ध में खुशहाल सिंह के नेतृत्व में क्रांतिकारियों की सेना ने किस अंग्रेज अफसर की सेना को हराया था? तो इसका जो सही जवाब है वो क्या हो जाएगा? खुशहाल सिंह थे। बिथोड़ा का जो युद्ध हुआ था उसमें कैप्टन हीथकोट को हराया था। अगला प्रश्न है, राजस्थान में कितनी सैनिक छावनियां थी? कितनी सैनिक छावनियां थी? सही जवाब हो जाएगा छह सैनिक छावनियां थी। अगला प्रश्न है, चलो दिल्ली मारो फिरंगी बहुत महत्वपूर्ण है का नारा किस छावनी के क्रांतिकारियों ने दिया था? तो इसका सही जवाब है एरनपुरा छावनी के क्रांतिकारियों ने यह नारा दिया था। अगला प्रश्न है, डैश के अनुसार 1857 का विद्रोह पूर्णतः देशभक्ति रहित और स्वार्थी सैनिक विद्रोह था, यह किसने कहा था? तो इसका जो सही जवाब है वह है सर जॉन सिले। तो सही जवाब है जॉन सिले। अगला प्रश्न है, 1857 की क्रांति के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? भारत का गवर्नर जनरल, तो इसका जो सही जवाब है वो क्या हो जाएगा? लॉर्ड कैनिंग। अगला प्रश्न है, 1857 के विद्रोह के समय औवा के ठाकुर कुशल सिंह को मेवाड़ के किस स्थान के सामंत ने अपने यहाँ पर शरण दी थी? तो इसका जो सही जवाब है वो क्या हो जाएगा? कोठारिया के सामंत थे, उन्होंने ठाकुर कुशल सिंह को अपने यहाँ पर शरण दी थी। उदयपुर। अगला प्रश्न है, 1857 के विद्रोह के दौरान निम्न में से किस ठिकानेदार ने तात्या टोपे की सहायता की थी? तो तात्या टोपे की सहायता करने वाले ठिकानेदार का नाम यहाँ पर आपको बताना है। तो इसका जो सही जवाब है वो हो जाएगा सलूम्बर, जो कि उदयपुर में था, वहां के केसरी सिंह ने इनको सहायता दी थी। तो सही जवाब सलूम्बर के केसरी सिंह। 1857 की क्रांति में नसीराबाद छावनी में विद्रोह भड़कने का प्रमुख कारण क्या था? तो प्रमुख कारण आपको बताना है। तो इसका जो सही जवाब है वो हो जाएगा बा, अजमेर स्थित 15वीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री को नसीराबाद भेजना एवं सैनिक तैयारियां करना।
अगला प्रश्न है, किस आयोग की सिफारिश पर ठाकुर कुशल सिंह को रिहा कर दिया गया था? तो किन की उस पर इनको रिहा किया गया था? तो इसका जो सही जवाब है वो क्या हो जाएगा? टेलर आयोग, बा। अगला प्रश्न है, राजस्थानी लोकगीतों में किस युद्ध को गोरों व कालों के युद्ध के नाम से जाना जाता है? गोरे और कालों के युद्ध के, गोरे मतलब अंग्रेज़ और काले ठाकुर कुशल सिंह चंपावत जो विद्रोह हुआ था, तो इसके बारे में आपको बताना है। तो इसका जो सही जवाब है वो क्या हो जाएगा? बा, ठाकुर कुशल सिंह और मैकमसन के बीच यह युद्ध हुआ था, जिसको गोरे और कालों का युद्ध कहा जाता है। राज्य के किस अभिलेखागार में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का लगभग 200 विद्रोही सैनिकों की सूची उपलब्ध है? 200 विद्रोही सैनिकों की सूची आपको बतानी है, किस संग्रहालय में है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा राजस्थान राज्य अभिलेखागार बीकानेर में। नीमच से भागे अंग्रेज़ महिलाओं व बच्चों को किस गाँव में सबसे पहले शरण मिली थी? तो इसका सही जवाब हो जाएगा डूंगला गाँव में सबसे पहले उनको शरण मिली थी। अंग्रेज़ों ने अपनी शपथ भंग की है, क्या उन्होंने अवध पर अधिकार नहीं किया? अतः उन्हें यह अपेक्षा नहीं करनी चाहिए कि भारतीय अपनी शपथ का अनुपालन करेंगे। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के संदर्भ में यह कथन किसने कहा था? तो ये आपको बताना है। तो इसका सही जवाब है, महत्वपूर्ण भी है, दा मोहम्मद अली बेग ने यह कथन कहे थे। भरतपुर एवं अलवर ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ संधियाँ की थी। कब संधियाँ की थी यह आपको बताना है। तो इसका जो सही जवाब है वो हो जाएगा सितंबर नवंबर 1803 में। यह भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय धौलपुर का शासक कौन था? धौलपुर के शासक आपको बताने हैं, पूछ लिया जाता है कई बार। तो इसका जो सही जवाब है वो हो जाएगा भगवंत सिंह। अगला प्रश्न, शेखावाटी ब्रिगेड का मुख्यालय कहाँ स्थित था? तो इसका जो सही जवाब है वो हो जाएगा झुंझुनू, शेखावाटी ब्रिगेड झुंझुनू। अगला प्रश्न है, राजस्थान में स्वतंत्रता की आजादी का गढ़ किसे कहा जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा भीलवाड़ा को। महत्वपूर्ण है, स्वतंत्रता की आजादी का गढ़ भीलवाड़ा को कहा जाता था। अगला प्रश्न है, कुआड़ा जो कि भीलवाड़ा में स्थित था, स्थान पर तात्या टोपे की सेना का मुकाबला किस अंग्रेज अफसर की सेना से हुआ था? तो उनका नाम बताना है आपको। तो इसका जो सही जवाब है वो हो जाएगा जनरल रॉबर्ट्स। अगला प्रश्न है, राजपूताना की किस एकमात्र रियासत के साथ अंग्रेजों ने बाइबल को साक्षी मानकर संधि की थी? तो इसका सही जवाब हो जाएगा भरतपुर। कोटा में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्वकर्ता कौन था? तो यहाँ पर अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्वकर्ता आपको बताना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा बी जयदयाल मेहराब खान।
राजपूताना के किस राज्य के शासक ने अजमेर में लॉर्ड मयो द्वारा आयोजित दरबार में भाग नहीं लिया था? किन्होंने भाग नहीं लिया था? उसका जवाब आपको बताना है। तो इसका जो सही जवाब है वो क्या हो जाएगा? कोटा रियासत। तो 22 का कोटा। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में कोटा महाराव की सहायता के लिए किस राज्य ने सैनिक सहायता भेजी थी? किस राज्य ने सैनिक सहायता भेजी थी, यह आपको बताना है। तो इसका जो सही जवाब है वो क्या हो जाएगा? करौली। अगला प्रश्न है, किस शासक ने अठारह सौ सत्तावन के युद्ध में सेना नेतृत्व स्वयं किया था? सेना का नेतृत्व स्वयं किसने किया था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा सरदार सिंह बीकानेर। ये अंग्रेजों की सहायता करते हुए हिसार तक पहुँच गए थे, जिन्होंने अंग्रेजों की काफी मदद की थी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जोधपुर के महाराजा कौन थे? तो इसका सही जवाब हो जाएगा तख्त सिंह। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय मेजर स्पैटिसवुड तथा कर्नल न्यूबरी की हत्या किस छावनी में की गई थी? बहुत बार पूछा जाता है कर्नल न्यूबरी की हत्या किस छावनी में की गई थी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा नसीराबाद छावनी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय कोटा में प्रमुख नेता जयदयाल तथा मेहराब का क्रमशः कहाँ के निवासी थे? तो इसका सही जवाब हो जाएगा मथुरा और करौली के ये निवासी थे। अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विप्लव के समय राजपूताना रेजिडेंस में agent to governor general AGJ कौन था? राजपूताना रेजिडेंस में एजीजे आपको बताना है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा पैट्रिक लॉरेंस, बहुत महत्वपूर्ण है। मोती खान और शीतल प्रसाद अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान निम्नलिखित में से किस छावनी के विद्रोहियों से संबंधित थे? तो इसका आपको जवाब बताना है, इसका सही जवाब हो जाएगा एरनपुरा छावनी से ये संबंधित थे। अगला जो प्रश्न है, राजस्थान में 1857 की क्रांति के समय जो पॉलिटिकल एजेंट थे उनको रियासत से मिलान करना है। तो इसका मारवाड़ में मैकमेसन थे, मेवाड़ में मेजर शावर्स, जयपुर में कर्नल ईडन और कोटा में मेजर बर्टन। तो सही जवाब हो जाएगा आ आ बा सा दा। नीमच छावनी से विद्रोह सैनिक दिल्ली जाते समय किस छावनी में पहुँचे थे? तो नीमच से जब विद्रोही सैनिक जा रहे थे तो वो किस छावनी में पहुँचे थे, इसका आपको बताना है। तो इसका जवाब हो जाएगा देवली छावनी से होते हुए देवली। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भरतपुर रियासत में ब्रिटिश पॉलिटिकल एजेंट कौन थे? भरतपुर रियासत में आपको बताना है। तो इसका जो सही जवाब है वो हो जाएगा मॉरिसन। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का कोटा में नेतृत्व किसने किया था? कोटा में किसने नेतृत्व किया था यह आपको बताना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा जयदयाल और मेहराब खान।
प्रारंभिक समय में उम्मेदपुरा की छावनी के नाम से प्रसिद्ध शहर था। उम्मेदपुरा की छावनी, इस नाम से कौन सा शहर प्रसिद्ध था? अलग सा प्रश्न है तो आपको इसका जवाब बताना है। तो इसका जवाब हो जाएगा आ, झालावाड़, उम्मेदपुरा छावनी के नाम से प्रसिद्ध शहर था। दफेदार मोती खां एवं सूबेदार शीतल प्रसाद, जिनके नेतृत्व में एरिनपुरा छावनी में पूर्विया सैनिकों ने क्रांति का सूत्रपात किया, किस सैनिक संगठन से संबंधित थे? तो इसका जवाब है आ, ये हो गया जोधपुर लीजन। तो दफेदार मोती खां और सूबेदार शीतल प्रसाद का नाम आता है तो वो जोधपुर लीजन से संबंधित हैं। अठारह सौ सत्तावन की विद्रोह के समय कोटा प्रांत का राजनीतिक एजेंट कौन था? कोटा प्रांत के राजनीतिक एजेंट आपको बताने हैं, तो इसका सही जवाब हो जाएगा मेजर बर्टन, मेजर बर्टन। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय उदयपुर के महाराणा कौन थे? उदयपुर के महाराणा का नाम आपको बताना है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा स्वरूप सिंह। सही जवाब है स्वरूप सिंह। राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय सिरोही रियासत का पॉलिटिकल एजेंट कौन थे? सिरोही रियासत के, तो इसका सही जवाब हो जाएगा JD Hall. Rajasthan roles in the struggle of 1857 किसने लिखी थी ये पुस्तक? इसके बारे में आपको बताना है, महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा नाथूराम खड़गावत। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान डूंगरपुर का शासक कौन था जिसने अंग्रेजों की सहायता की थी? तो इसका जो सही जवाब है वो क्या हो जाएगा? सा उदय सिंह सेकंड थे, इन्होंने सहायता की थी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान देसी रियासत और पॉलिटिकल एजेंट का कौन सा युगम असंगत है जो मिलान नहीं कर रहा है? तो इसका जो सही जवाब है वो क्या हो जाएगा? सा। ये गलत मिलान कर रखा है, तो इसका आंसर सही ये हो जाएगा। उदयपुर में जो पॉलिटिकल एजेंट थे वो सी एल सावर सही है, जयपुर कर्नल ईडन सही है, बीकानेर के ये गलत है और जोधपुर के मैकमेसन सही है। तो साथियों ये प्रश्नोत्तरी थी, महत्वपूर्ण थी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित। तो आपने मुझे सुना, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।
साथियों प्लीज ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पे क्लिक करें जिससे आपकी कोई क्लास मिस न हो।
PhadO OnlinE आपका बहुत बहुत धन्यवाद।